हेलो फ्रेंड्स, सबका दिन मंगलमय हो। Happy Cooking Moments में आज हम बनाएँगे सोया बड़ी की सब्जी या फिर सोया नगेट जिसको कहते हैं। और मैं Soya Chunks के बना रही हूँ। तो लगभग डेढ़ सौ ग्राम ये सोया न्यूट्री नगेट्स हैं हमारे। और इसको बनाने के पहले हमें इसे गर्म पानी में भिगो के 10-15 मिनट तक रख लेना है, जिससे कि ये अंदर से सॉफ्ट हो जाएगा। फिर हम आगे का प्रोसेस करेंगे। ये मैंने गर्म पानी लिया हुआ है, बॉइलिंग तो नहीं है लेकिन काफ़ी गर्म है। और पानी आपको इतना लेना है जिससे कि ये आराम से भीग जाए। तो पानी में नमक डाल करके इसको मैंने सोख करके रख दिया है और 10-15 मिनट के बाद फिर चेक करेंगे। और चलिए मसाले दिखा लेते हैं। तो मसाले के लिए मैंने 10-12 लहसुन लिया है और अदरक का टुकड़ा लिया है। इसको पीस करके Ginger garlic paste बना रही हूँ। पैकेट का भी Ginger garlic paste ले सकते हैं। ढाई प्याज है और एक टमाटर लिया है, इसको भी हम मिक्सी में पीस लेंगे। और मसालों में लिया हुआ है जीरा है, kali mirch है, ये lavang है दो तीन, chhoti elaichi, badi elaichi, dalchini, javitri और तेज पत्ता भी डालेंगे हम। और पिसे मसालों में मैंने लिया हुआ है dhaniya powder है, jeera powder है, haldi है, kali mirch, lalmirch और kashmiri mirch। और साथ में garam masala हम बाद में ऐड करेंगे, तो वो अभी मैं नहीं दिखा रही हूँ। जब तक हमारा ये सोख हो रहा था, टमाटर और प्याज को साथ ही में पीस लिया है, लहसुन और अदरक को भी पीस लिया है। और चलिए अपने नगेट्स चेक कर लेते हैं। तो नगेट्स हमारे काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं, अंदर तक पानी एब्जॉर्ब कर लिया है। तो अब इसे हमें नॉर्मल पानी में ले रही हूँ और थोड़ा सा नगेट्स में पानी डाल करके उसको एक दो बार हम धुल लेंगे, जिससे कि जो थोड़ी बहुत स्मेल रहती है वो निकल जाए। और दो पानी से धुलने के बाद फिर हम इसको निचोड़ करके निकाल लेंगे, क्योंकि हम इसे फ्राई करेंगे तो पानी रहेगा तो फिर दिक्कत होगी, तो बढ़िया से निचोड़ लेंगे और फिर हम नगेट्स को यूज़ करेंगे। तो ये हमारे नगेट्स देखिए पानी इसका निकाल लिया है, स्क्वीज़ आउट हो गया है। तो आप कढ़ाई या पैन ले सकते हैं, मैं कुकर में बना रही हूँ। तो कुकर में हम सबसे पहले नगेट्स फ्राई करेंगे और इसमें मैं मटर भी ऐड कर रही हूँ। मैंने फ्रोजन मटर लिया है, आप फ्रेश मटर भी ले सकते हैं। तो अभी सारा तेल नहीं डालेंगे, लगभग दो टेबल स्पून या एक कलछी तेल डालेंगे। और तेल गर्म हो जाए तो फिर हम नगेट्स को डेढ़ दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे हाई टू मीडियम हीट पे। और बहुत देर तक नहीं फ्राई करेंगे, नहीं तो फिर ये चिम्मर हो जाएगा।
नगेट्स को मैंने दो मिनट फ्राई कर लिया है, गैस बंद कर दी है। अब इसमें तेल और डालेंगे, दो कलछी तेल डाली है, लगभग तीन टेबलस्पून, और फिर मसाले हम फ्राई करेंगे। तो सबसे पहले हम जो साबुत मसाले हैं वो ऐड करेंगे, और ये सारे मसाले, तेज़ पत्ता मैंने नहीं दिखाया था, तेज़ पत्ता भी डाल दिया है, और red chilli मैंने साबुत नहीं डाली है। अगर आप पसंद करते हो तो red chilli और ग्रीन चिली भी डाल सकते हैं तड़के में। और डेढ़ मिनट लगभग इनको भूनने के बाद लो हीट पे फिर हम इसमें प्याज और टमाटर हमने पीस के रखा था वो डाल देंगे। और प्याज और टमाटर डालने के बाद आंच हम तेज कर देंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पे। इसको हम लगातार चलाते हुए भुनेंगे। और दो तीन मिनट मैंने प्याज और टमाटर को भून लिया है, इसका मॉइस्चर निकल गया है। और इसमें मैं थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ, अपने हिसाब से नमक डालें, क्योंकि नगेट्स में तो नमक पड़ा है, कितनी क्वांटिटी में मटर ऐड कर रहे हैं उस हिसाब से आप नमक इसमें डिसाइड कर सकते हैं। दो मिनट मैंने प्याज टमाटर भून लिया था। अब ginger garlic paste जो बनाया था वो भी डाल देंगे और एक मिनट तक इसको और भूनेंगे जब तक कि लहसुन की महक न चली जाए, लहसुन और अदरक का कच्चापन न निकल जाए। और हमारा ये भुन गया है, बहुत ब्राउन नहीं करना है इसको। और अब हम इसमें मसाले डाल देंगे। सारे मसाले, हल्दी, धनिया, जीरा जो हमने दिखाया था, बस गरम मसाला अभी नहीं ऐड करेंगे। और मसाले डालते ही तुरंत हम फ्लेम कम कर देंगे, क्योंकि सूखे मसाले हैं। और इसको आधा मिनट मसालों को मिला करके हम चला लेंगे। और अभी तो चूँकि थोड़ा मॉइस्चर है तो मसाले नहीं जलेंगे। आधे मिनट के बाद हम एक चम्मच पानी डालेंगे और मसालों को थोड़ा पकने देंगे। थोड़ी देर बाद फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके जब तक कि मसाला हमारा थोड़ा फ्राई ना हो जाए, डेढ़ दो मिनट तक। प्याज के साथ मसाला हमारा फ्राई हो गया है। तो अब सबसे पहले मैं इसमें मटर ऐड कर देती हूँ, क्योंकि मटर हमारी बॉइल्ड नहीं है, मटर हमारी कच्ची है। तो मटर को दो मिनट हम भून लेंगे, दो या तीन मिनट। फिर उसके बाद नगेट्स भी ऐड कर देंगे। नगेट्स को मिक्स करके थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे मसालों के साथ। और आप जितना कंसिस्टेंसी चाहते हैं उतनी कंसिस्टेंसी का पानी बाद में ऐड करेंगे। और मैंने एक चम्मच भुना बेसन डाला है। इससे क्या होता है कि ग्रेवी का, का टेक्सचर बहुत बढ़िया आता है और टेस्ट में भी काफ़ी इजाफा हो जाता है। और बढ़िया से इसको भी मिला लेंगे। भुना बेसन है तो फिर ज़्यादा उसको फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। तो ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें या फिर स्किप भी कर सकते हैं। और garam masala मैंने पहले नहीं डाला था तो अब एक टीस्पून garam masala ऐड कर देते हैं और इसको भी मिला लेंगे।
अब इसमें हम पानी डाल करके प्रेशर लगा करके सीटी आने के बाद तीन मिनट तक लगभग हम इसे पकाएँगे। पानी लगभग डेढ़ कटोरी डाल रही हूँ, आप अपने हिसाब से पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपने कितना मटर डाला है, कितनी ग्रेवी चाहिए आपको, उस हिसाब से पानी आप एडजस्ट कर सकते हैं। तो प्रेशर आने के बाद मैंने तीन मिनट तक पका लिया था। इसका अब हम वेट करेंगे कि प्रेशर निकल जाए, तभी हम इसको खोलेंगे। कुकर ठंडा हो गया है, थोड़ा प्रेशर भी निकल गया है, तो अब इसको हम सर्विंग बाउल में ले निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, ट्राई ज़रूर करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिएगा, लाइक शेयर एंड कमेंट्स भी करिएगा। और हमारी लिटपिटी सब्जी बनी है। अगर आपको और पतली चाहिए तो आप पानी थोड़ा और ऐड कर सकते हैं, प्याज भी की क्वांटिटी भी बढ़ा सकते हैं। और इसको धनिया पत्ती के साथ आप गार्निश कर सकते हैं। Thank you for watching.